अस्सलाम वालेकुम, welcome to design pro. Design pro में आज हम अपने नेक्स्ट लेक्चर का आगाज़ करेंगे। जैसा कि लास्ट टाइम हमने आई ड्रॉपर टूल को डिटेल्ड के साथ डिस्कस किया था, आज हम अपने नेक्स्ट टूल को देखेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। जी, सबसे पहले हम अपना photoshop 2020 ओपन कर लेते हैं। I hope कि आप सभी लोग अच्छे से प्रैक्टिसेस को कर रहे होंगे, सभी टूल्स को इम्प्लीमेंट करके देख रहे होंगे साथ साथ, क्योंकि ग्राफिक डिज़ाइन के अंदर ओनली your practice जो है वो आपका स्किल होती है। जितनी आप प्रैक्टिस को बेटर करोगे, जितना उसको ज़्यादा करोगे, अगेन एंड अगेन करोगे, then results उतने ही मच बेटर आएंगे। जी, तो हमने अपना photoshop ओपन कर लिया है। हम कोई भी यहाँ से इमेज को ओपन कर लेते हैं फॉर वर्किंग पर्पस। ठीक है जी, like this one. Last tool हमने किया था जी आई ड्रॉपर टूल, जिसके अंदर हमने three D material eye dropper, colour sampler and eye dropper को देखा था। आज हमारा नेक्स्ट टूल बड़ा ही इंटरेस्टिंग टूल, बहुत काम इससे होंगे जी। Spot healing brush tool, healing brush tool, patch tool, content aware tool और रेड आई टूल होगा। तो इसके लिए आ, ये मोस्टली जो टूल है ब्रशिंग वाला, हीलिंग ब्रश वाला, इसको हम जो है वो पिक्चर्स के लिए यूज़ करते हैं, उनके स्किन को रीटच करने के लिए यूज़ करते हैं। तो आइए सबसे पहले हम कोई इमेज को डाउनलोड कर लेते हैं। जी, तो कोई ऐसी पिक्चर जिसमें स्किन जो है वो बहुत क्लियर ना हो, तो हम उसी को ओपन कर लेंगे यहाँ से, लाइक this one. इस इमेज को मैं ले लेता हूँ जी, अच्छी रेजोल्यूशन के अंदर है। सेव कर लेते हैं जी इसको डेस्कटॉप पे, सेव is, और क्लोज़ कर देते हैं जी ब्राउज़र को। आइए इस पिक्चर को हम ओपन करते हैं जी photoshop में। अब हमने डिस्कस करना है जी healing brush tool. First of all पहला टूल है जी जिसका नेम है spot healing brush tool, यानी कि ये स्पॉट्स को ख़त्म करेगा। आपने सिंपली करना ये है कि टूल को सिलेक्ट कर लेना है और टूल के साइज़ को मैंने आपको बताया था कि जो इंटर के पास दो ब्रैकेट्स होती हैं, करली ब्रैकेट्स, अगर हम राइट वाली ब्रैकेट को प्रेस करेंगे तो टूल का साइज़ ज़्यादा होगा, लेफ़्ट वाली को प्रेस करेंगे तो टूल का साइज़ कम होगा। ठीक है, तो ये शॉर्ट की होती है किसी भी टूल के एरिया के साइज़ को जूम आउट करने की और जूम इन करने की। तो मैंने यहाँ पे एक साइज़ सेलेक्ट कर लिया है। अभी सिंपली मुझे स्पॉट के ऊपर जाके एक क्लिक करना है।
तो टूल जो है वो ऑटोमेटिकली उस एरिया से रेलिवेंट जगह ढूंढेगा पिक्चर के अंदर से। पिक्चर के अंदर से वो उससे रेलिवेंट जगह ढूंढ के उसको ऑटोमेटिकली फिल अप कर देगा। ये देखें जी, सिंपली आपने टूल को क्लिक किया और हमारे स्पॉट्स जो हैं वो गायब हो रहे हैं। तो ये आपके फेस के मोस्ट रेलिवेंट एरिया को ऑटोमेटिकली सिलेक्ट करके उस जगह पे पेस्ट कर देता है। ठीक है जी, ये हमारा Healing Brush Tool था जिसका काम है सिंपली क्लिक, हमने क्लिक करना है और स्पॉट ऑटोमेटिकली रिमूव। उसके बाद सेट सेकंड है जी हमारे पास Healing Brush Tool. इसका काम थोड़ा सा, इसको हम ऐसे सिंपली क्लिक नहीं कर सकेंगे, लाइक जैसे हम हीलिंग ब्रश में कर रहे थे, Spot Healing Brush में कि हम क्लिक करते थे तो स्पॉट हमारा जो था वो गायब हो जाता था। Healing Brush Tool के अंदर हमें वहाँ पे बताना पड़ेगा इसको कि जी आपने पिक्चर के कौन से एरिया को एग्जैक्टली कॉपी करना है। तो इसको कॉपी करने का मेथड ये है कि जी आपने उस एरिया पे जाके ऑल्ट का बटन दबाते हुए, जैसे ही आप ऑल्ट दबाएंगे आपका टूल जो है वो चेंज हो जाएगा। ऑल्ट दबा के आपने उस एरिया की कॉपी लेनी है, उसके बाद ऑल्ट छोड़ देना है। सिंपली उस जगह पे जाके आप क्लिक करेंगे तो वो उस एरिया को वहाँ पे पेस्ट कर देगा, जिससे क्या होगा कि जी आपके फेसेस पे जो स्पॉट्स हैं वो दूर हो जाएंगे, वो रिमूव हो जाएंगे। तो मेथड सेम है, उसमें जो टूल था वो ऑटोमेटिकली डिटेक्ट करके इमेज से आ, वहाँ पे आ, पेस्ट कर देता था। इसमें थोड़ा ये है कि आपने पहले ऑल्ट के ज़रिए वो एरिया डिसाइड करना है कि जी यहाँ से ये वाला एरिया इस स्पॉट के ऊपर पेस्ट हो जाए। तो ये हमारा दूसरा टूल है जिसको हम Healing Brush Tool कहते हैं। उसके बाद है जी थर्ड टूल है हमारा Patch Tool. Patch Tool भी ऑलमोस्ट सेम काम करता है, लेकिन इसका टूल का मेथड थोड़ा डिफरेंट है। तो इसमें हम ये करेंगे कि किसी भी स्किन पे जो फेस स्पॉट बना हुआ है उसकी हम ऐसे सिलेक्शन बनाएंगे, बिल्कुल ड्रैग एंड ड्रॉप। उसके बाद हम पिक्चर के उस एरिया पे लेके जाकर उसको छोड़ देंगे जहाँ पे हमें उसको पेस्ट करवाना है, और वो देखें जी हमारा स्पॉट गायब हो जाएगा। लाइक this one, ये स्पॉट मैंने दूर करना है, सिंपली मैंने इसको ड्रैग किया और पिक्चर से रेलिवेंट एरिया पे लेके जाके उसको छोड़ दिया और स्पॉट हमारा गायब हो गया। तो ये हमारा Patch Tool है।
ये हमारा Patch Tool है जो कि आलमोस्ट वर्किंग सेम करता है बाकी दोनों टूल्स की तरह। तो जैसे spot healing brush tool काम कर रहा था, हीलिंग काम कर रहा था, इसी तरह Patch Tool. थर्ड नंबर पे है जी कंटेंट, फोर्थ नंबर पे है कंटेंट अवेयर मूव टूल। ये क्या करेगा जी, इसकी भी वर्किंग जो है वो सेम है। आपने एरिया को सिलेक्ट कर लेना है और वो सेम एरिया की कॉपी उठा लेगा और आप किसी भी दूसरे एरिया पे जाके उसको पेस्ट कर सकते हैं। ये देखें जी, बड़ी नफी, नफासत के साथ उसने इसको वहाँ पे पेस्ट कर दिया है। तो कंटेंट अवेयर करेगा ये, लाइक समटाइम इमेज में डिमांड आ जाती है जी कि आपने इमेज को जो है वो इस तरीके से ब्यूटीफुल बनाना है या उस पर काम करना है, तो आप सिंपली क्या करेंगे, कंटेंट अवेयर को सिलेक्ट करेंगे, simply drag on your spot और सिंपली इसको मूव करवा के आप छोड़ देंगे तो इंटर प्रेस करने से ये क्या होगा, वहाँ पे स्पॉट आ जाएगा। ठीक है जी, तो ये कंटेंट अवेयर टूल जो है वो काम करेगा ऐसे। उसके बाद है जी रेड आई टूल, इसका अभी हम तज़किरा नहीं करेंगे यहाँ पे, इसका इंशाल्लाह एडवांस में जब हम ये टैब स्टार्ट करेंगे तो इंशाल्लाह रेड आई को मैं करवाऊंगा आपको फुली डिटेल्ड के साथ। बाकी आपने हीलिंग टूल को अच्छे से प्रैक्टिस करना है, जिसमें Spot healing है, हीलिंग है, Patch Tool है और कंटेंट अवेयर मूव टूल है। आई होप कि आप सभी को आज का लेक्चर जो है वो समझ आया होगा। तब आ, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।